Hello everyone, तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत आप के चैनल exam practice 37 में तो KVS interview prepareation series में आपका स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे जादुई पिटारा के बारे में तो ये क्या है जादुई पिटारा? किसने launch किया है? किसके लिए बनाया है? और इससे क्या-क्या सीखने को मिलेगा ये सारी full detail इस वीडियो में हम discuss करेंगे तो इस वीडियो को अंतक देखना नहीं भूलेगा आए शुरू करते हैं इस वीडियो की तो जादुई बिटारा जो है वो launch किया गया है मानिए सिक्षा मंतरी जी दिवारा और ये जादुई बिटारा जो है वो है क्या play-based learning content है विसे कली मैं personally विताओ मेरी खुद के भी इसकी training हुई है तो NCRT ने से frame किया है launch किया गया है वो सिक्षा मंतरी जी दिवारा launch करवाए गया है तो जादुई बिटारा का ही एक box होता है और वो box जादुई पिटारा क्यों नामे इसका क्योंकि इसमें इतनी सारी play-based और activity-based learning चीजें हैं अंदर कि वो एक एक full complete है सिखाने के लिए foundational stage के बच्चों के लिए तो ये class 3rd से class 8 इने class ने age 3rd से age जिसकी 8 होगी है बच्चे की उस age group के बच्चों के लिए इसका मतलब foundational stage के बच्चों के लिए ये काम के आने वाली चीजें है तो ये जादुई पिटारा क्या है एक box है जिसमें सारी activity और play-based चीजों का एक क्या कह सकते समू है या एक sum है पूरा अब ये NEP 2020 में खेल के द्वारा सीखना ये जो टर्म लिया गया था उसी बेस पर ये design किया गया है और इसमें बहुत सारी चीजें हैं इनमें चीजों की मैं बात करूँ तो play book हैं बहुत सारी कि book जो है उसमें play activity का नाम लिखा हुआ है slash card बहुत सारे हैं इसमें सीखने के लिए जैसे alphabets हैं तो A से apple apple के लाओ भी बहुत सारी three three pictures बनी हुई हैं और इस तरह की काफी सारी चीजें जिसे A letter को सिखाया जाता है तो pictures हैं उसके नीचे उसका नाम लिखा है तो इस तरह के play cards है shapes के भी play cards है आप जो mathematics के हैं जो foundational stage के बच्चों को सिखाना है मेली हमें ध्यान रखना है कि हम किसे को सिखा सकते हैं इसमें LKG से बच्चों को ले करके class 2 तक के बच्चों को हम इसके दौरा सिखा सकते हैं इसके बद इसमें बहुत सारे toys हैं और इसमे teaching tools का नाम दिया गया है ये सारा जो क्या कुछ है इसको हम बोलेंगे पूरा टीचिंग टूल है ये पूरा कि हम इसको खेल के दवारा सिखा सकते हैं स्टोरी बुक्स है बच्चों के लिए एक जो वरक्शीट्स हैं अब इस मैं बात करूं तो कुछ फूट खेलने की चीजीजें की बात करें तो कुछ जैसे फुट बॉलस दी हैं फुट बॉल को भी एक साइकॉलोजी तरीके से ढ़ेजाइन किया गया है कि फुट बॉल में क्या है अलग अलग कलड एंट अलग कलर है lotLC विजेट्स भी दिये गए हैं 1234 से भी बनाए गए इस फुटबॉल को विक्सित किया गया है ऐसा टीचिंग टूल बच्चे खेलते भी हैं उनकी कही नहीं नजर जाती है फुटबॉल पर तो उन्हें वह खेल खेल से भी वह ग्रैस्प कर लेते हैं चीजों को सीख लेते हैं अब बात करें musical instrument तो मैं बात करूं तो foundational stage में जो एक डफली आती है कुछ एक और flute रहती है बजाने के लिए तो ये चीजें जो है ये बच्चों को काफी excited करती हैं काफी interest बनाती हैं किसी topic कों पढ़ाते हैं डफली हम कब बजा सकते हैं डफली उसके लिए जूज में आती ह सरकल में बच्चे घूम रहे होते हैं आपको एक activity पता होगी वो numbers की है fire on the mountain run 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 तो fire on the mountain उसमें घूमते हैं फिसको अदम बोलते हैं four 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 के group में हो जाते हैं फिर वो सरकल में घूमते हैं सरकल की तो बहुत सारे games होते हैं बच्चों के इसमें डफली का flute का इसका यूज कर सक लगते हैं एक जो नया एक इसमें जोड़ा गया है एक फीली बैग उस बैग में एक black color का बैग रहेगा उसे बहुत सारे object डले रहेंगे shapes मालीजें डले हैं बच्चों को हाट डालना है उनको दिखाई नहीं दे रहा है बस उनको feel करना है कि यह कौन सा shape है ठीक है कि कौन सा shape यह है यह numbers को feel करना है number से digit डले हुए पूरे 1,2,3 उसी shape के तो numbers को feel करना यह कैसा लग रहा है यह object पहचाना है कि कौन सी चीज इसमें डली हुई है black color का बैग रहेगा इसे फीली बैग नाम दे देंगे यह भी उस जादूी पिटारे में हैं hand puppets काफी सारी दी हैं मतलब hand में हम puppets हैं उसमें rabbit बना हैं कर्वोस बना हैं तो कोई हमें उसकी story बतानी हैं तो hand puppet का use कर सकते हैं और wooden beads होती हैं मोती वो wooden के हैं उसके द्वारा हम counting सिखा सकते हैं place value यह सब सिखाने के लिए हमारे वो चीज काम में आती हैं और क्या कहीं चीज़े हैं Lacing board है Lacing board सायद आप बने होते हैं holes होते हैं उसमें Lages लेते हैं Lace के द्वारा हम उसमें क्या बनाते हैं शीप बनाते हैं triangle बना देते हैं शरकल बना देते हैं उस Lacing board पर एक आता है Tracing board Tracing क्या कहलता है उसमें खांचे बने होते हैं ABCD यानि एक pencil से हम चलाएंगे तो उसमें वह लिख boundary बना देते हैं वो map बन जाता है नीचे तो सेम उनके लिए है 1-2-3 वो किसलिए जरूरी है वो बच्चों को proper 1-2-3 लिखना आ जाए कई वाट टेड़े मेड़े अक्षर बनाते हैं तो जो tracing बूड़ आते हैं उससे बच्चों की कहा hand writing अच्छी हो जाती है proper लिखना सीख जाते हैं इसमें puzzles बहुत सारी दी है कि fit and match आपने देखा होगा कि कोई एक picture बनानी है उसमें puzzled है तो puzzle को set करना है ताकि वो picture बन जाए जो उसमें दे रखी है कोई shape है कोई कहीं का scene है कहीं river का scene है ये सारी चीज़े है fit and matching मैचिंग वाले हो सकते हैं इसमें कि match कराना है object को numbers से एक dominoes वाले इसमें रहते हैं dominoes का किलाते हैं जो dice के तुरू हम game खेलते हैं तो बहुत सारे dominoes हो सकते हैं एक ऐसा हो सकता है कि हम plus वाला game खेलें कि dominoes में हम पहले पढ़ाए उसमें dice में कितने आएंगे 4 आ रह होते हैं उस पूरे खेल को खेलते हैं कुल मिला कि मैंने इतनी सारी चीजें बताई आपको कुछ ना कुछ तो यादी रहेंगी इससे भी ज्यादा इसमें चीजें हैं यह ncrt दौरा लॉंच किया गया है वैसे इसका range काफी महेंगा है लेकिन आप खुद का भी जादूई पिटारा बना सकते हैं यह सारी चीजें एक जब आप class में पढ़ाने जाएं प्री प्राइमरी में यह प्राइमरी में भी एक box तैयार कर सकते हैं जो जो आपको activity है कि free time में या classroom में भी topic पढ़ा रहे हो तो उसमें पहले सी भरी रखी हो कि हम जाएं उसको निकालें बहुत इंट्रेस्ट के साथ इन चीज़ों को सीखते हैं केलते हैं आई होप आपको यह जादुई पिटारा समझ में आ गया होगा यह जादुई पिटारा है क्या यह एक collection है सारे teaching tools का जिसमें एक combined room से हम बच्चों को बहुत सारी चीजे play way method में सिखा सकते हैं foundational stage के हैं अगली वीडियो में किसी नए topic के साथ